नमस्कार आप सभी को सात्वे अंतराष्टिय योग दिवस की बहुत बहुत शुब काम नाई आज जब पूरा विश्व कोरोना महामारी का मुकाबला कर रहा है तो योग उमीद की एक किरन भी बना हुआ है दो वर्षे दुनिया भर के देशों में और भारत में बले ही बड़ा सारवजनी कारकम आयुजित नहीं हुआ हो लेकिन योग दिवस के प्रती उत्सा जराब ही कम नहीं हुआ है कोरोना के बावजूद इस बार की योग दिवस की थीम योगा फर वेलनेस ने करोड़ों लोगों में योग के प्रती उत्सा को और भी बढ़ाया है मैं आज योग दिवस पर ये कामना करता हूँ कि हर देश, हर समाच और हर व्यक्ति स्वस्त हो सब एक साथ मिलकर एक दूसरे की ताकत बने साथियों हमारे रुश्यों मुनियों ने योग के लिए समत्वम योग उच्चते ये परिभाशा दे थी उन्होंने सुख दुख में समान रहने संयम को एक तरह से योग का परामिटर बनाया था आज इस वैश्विक त्रास्थी में योग ने इसे साबित करके दिखाया है कोरोना के इन डेड वर्षों में भारत समेत कितने ही देशों ने बड़े संकट का सामना किया है साथियों दुनिया के अधिकाव देशों के लिए योग दिवस को उनका सदियों पुराना सांसकृतिक परवन नहीं है इस मुश्किल समय में इतनी परिशानी में लोग इसे आसाने से भूल सकते थे इसके उपेक्षा कर सकते थे लेकिन इसके विपरित लोगों में योग का उच्छा और बड़ा है योग से प्रेम बड़ा है पिछले डेड़ सालों में दुनिया के कोने कोने में लाखों नए योग साधक बने है योग क्या जो पहला परियाए सैयम और अनुशाजन को कहा गया है सब उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयाज भी कर रहे है साथियों जब करोना के अद्रिश्य वायरस से और इस अद्रिश्य वायरस ने दुनिया में जब दस्तक दी थी तब कोई भी देश साधनों से सामर्थ से और मानसिक अवस्ता से इसके लिए तैयार नहीं था हम सभी ने देखा है कि ऐसे कठीन समय में योग आत्म बल का एक बड़ा माध्यम बना योग ने लोगों में ये भरोसा बढ़ाया कि हम इस बिमारी से लड़ सकते हैं मैं जब फ्रंट लाइन वारियर से डॉक्टर से बात करता हूँ तो मुझे बताते हैं कि कोरोना के खिलाब लड़ाई में उन्होंने योग को भी अपना सुरक्षा कबच बनाया डॉक्टरों ने योग से खुद को भी मजबूत किया और अपने मरीजों को जल्दी स्वस्थ करने में इसका उपयोग भी किया और आज अस्पतालों से ऐसी कितनी इस तस्वीरें आती हैं जहां डॉक्टर्स, नर्सेज, मरीजों को योग सिखा रहे हैं तो कहीं मरीज अपना अनुभव साजा कर रहे हैं प्राणायम अनुलोम बिलोम जैसे ब्रितिंग एक्सरसाइज यह हैं हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को कितनी ताकत मिलती हैं यह भी दुनिया के विशरसग्य खुद बता रहे हैं साथियों महान तमिल संथ श्री थिरुबलुबर्द जी ने कहा नोई नाडी नोई मुद्दल नाडी हदू तनिकुन वाय नाडी वाय पच्चय अलग अर्थात अगर कोई बिमारी है तो उसे डायोगनाईज करो उसकी जड़ तक जाओ बिमारी की वज़े क्या है यह पता करो फिर उसका इलाज सुदिश्चित करो योग यही रास्ता दिखाता है आज मेडिकल साइंस भी उपचार के साथ साथ हीलिंग पर भी उतना ही बल देता है और योग हीलिंग प्रोसेस में उपकारक है मुझे संतोस है कि आज सकारात्मक प्रभावों पर कई स्टडीज हो रही है आज कल हम देखते हैं कई स्कुरों में ओनलाइन क्लासिस की सुरुवात में दस पंदरा मिनिट बच्चों को योग प्रानायम कराया जा रहा है ये कुरोना से मुकाबले के लिए भी बच्चों की सारीक रूप में तैयारी कर रहा है साथियों भारत के रूशियों ने हमें सिखाया है व्यायामात लबते स्वास्तम दिर्ग आयुशम बलम सुख़ आरोग्यम परमंभाग्यम स्वास्थम सरवार्त सादनम हर्थाथ योग व्यायाम से हमें अच्छा स्वास्थ मिलता है सामर्थ मिलता है और लंबा सुखी जीवन मिलता है हमारे लिए स्वास्थ ही सबसे बड़ा भाग्य है और अच्छा स्वास्थ ही सभी सफलताओं का माध्यम है भारत के रूशियों ने भारत ने जब भी स्वास्थ की बात की है तो इसका मतलब केवल केवल सारीरिग स्वास्थ नहीं रहा है इसलिए योग में फीजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ पर इतना जोड़ दिया गया है जब हम प्रायम करते हैं ध्यान करते हैं दूसरी योगिक क्रियाय करते हैं तो हम अपनी अंतर चेतना को अनुभव करते हैं योग से हमें ये अनुभव होता है कि हमारी विचार शक्ती हमारा आंतरिक सामर्थ इतना ज़्यादा है कि दुनिया की कोई परेशानी कोई भी नेगेटिविटी हमें तोड नहीं सकती योग हमें स्ट्रेश से स्ट्रेंथ की और और नेगेटिविटी से क्रियेटिविटी का रास्ता दिखाता है योग हमें अवसात से उमंग और प्रमात से प्रसात तक ले जाता है Friends, Yoga tells us that so many problems might be out there but we have infinite solution within ourselves we are the biggest source of energy in our universe we do not realize this energy because of the many divisions that exist at times the lives of people exist in silos the divisions reflect in the overall personality as well the shift from silos to union is Yoga a proven way to experience a realization of oneness is Yoga I am reminded of the verse of the great Gurudev Tagore who said and I quote the meaning of ourself is not to be found in its separateness from God and others but in the ceaseless realization of Yoga of union unquote the mantra of Vasudev Kutum Kam which India has followed since ages is now finding global acceptance we all are praying for each other's well-being if there are threats to humanity yoga often gives us a way of holistic health yoga also gives us a happier way of life I am sure yoga will continue playing its preventive as well as positive role in health care of masses सात्यो जब भारत ने उनाइटेड नेशन्स में अंतरास्टिय योग दिवस का प्रस्ताव रखा था तो उसके पीछे यही भावना थी कि ये योग विज्ञान पूरे विश्व के लिए सुलब हो आज इस दिशा में भारत ने United Nations WHO के साथ मिलकर एक और महत्वपुन कदम उठाया है अब विश्व को M-Yoga M-Yoga App की शक्ति मिलने जा रही है इस एप में Common Yoga Protocol के आधार पर योग प्रशिक्षन के कई वीडियोज दुनिया की अलग-अलग भाषाओं में उपलब दोंगे ये आधुनिक टेकनोलोजी और प्राचिन विज्ञान के फ्यूजन का भी एक बहत्रिन उधारन है मुझे पूरा विश्वास है M-Yoga App योग का विस्तार दुनिया भर में करने और One World One Health के प्रयासों को सफल बनाने में बड़ी भूमी का निभाएगा साथियों गीता में कहा गया है तम बिद्धा दुख संयोग वियोगम योग संगित्तम अर्थात दुखों से वियोग को मुक्ति को ही योग कहते हैं सबको साथ लेकर चलने वाली मानवता कि ये योग यात्रा हमें ऐसे ही अनवरत आगे बढ़ा दी है चाहे कोई भी स्थान हो, कोई भी परिस्तिती हो, कोई भी आयू हो हर एक के लिए योग के पास कोईने कोई समाधान जरूर है आज विश्व में योग के प्रती जिग्यासा रखने वालों के संघ्या बहुत बढ़ रही है देश विदेश में योग प्रतिष्ठानों के संघ्या में भी भुद्धी हो रही है ऐसे में योग का जो मुल्भुत तत्व ज्ञान है मुल्भुत सिध्धांत है उसको कायम रखते हुए योग जन जन तक पहुँचे अभिरत पहुँचे निरंतर पहुँचे ये कार्य आवशक है और ये कार्य योग से जुड़े लोगों को योग के आचारियों को योग के प्रचारकों को साथ मिलकल करना चाहिए हमें खुद भी योग का संकलप लेना है और अपनों को भी इस संकलप से जोड़ना है योग से सहयोग तक का ये मंत्र हमें एक नए भविश्य का मार दिखाएगा मानवता को ससक्त करेगा इनी शुपकामनाओं के साथ आज आंतराष्टिय योग्ज दिवस पर पूरी मानवजात को आप सभी को बहुत बहुत शुपकामनाओं बहुत बहुत धन्यवाद 저희 ही पर स्थेट ओुपकामनाओं के जुपकामनाओं है। बहुत बहुतुपकामनाओं के लिधारेशब नहीं य४कामनाओं रचे.